नमस्कार किसान बाईयो आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल वर्ल्ड्सगीन में आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ पीली सरसो की कुछ उन्नत किसमों के बारे में कुछ हाइब्रिड किसमे हैं और कुछ आपकी देशी वेराइटी की किसमे हैं उनकी आपको जानकारी देने वाला हूँ कि कौन सी वेराइटी में कितना उतपादन होता है कितने समय वो पकती है कितने पानी की उसको जरूरत है कौन सी रोग परतिरो तक चमता वाली वेराइटी है और उसमें तेल परसेंटेज क्या है सारी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको hybrid variety के बारे में जानकारी देने वाला हूँ ये new variety हैं और इनको आप अपने खेतों में अच्छे से उगा सकते हैं और इनसे अच्छा उतपदन पीवी पा सकते हैं तो कौन-कौन से वेराइटी है वो तो हाइविरिट सीड के अंदर पहली वेराइटी जो आती है पीली सरसो की वो आती है गोल्डी गोल्डी नाम से आपको पाने पानी में जो होता है तो इसके अंदर 40% निकलता है बीज़दर की बात करेए जो आपका रिकटके बौई के लिए तीन किलोग्राम पर एकड़ के साब गयागा है आप छिटकाओ करके बुआई करेंगे तो तीन किलोग्राम लगेगा अगर आप लाइन यानि पंतियों में आप बुआई करेंगे तो आपका धाई किलोग्राम पर एकड़ के साब से यह बीज़दर लगने वाला है hybrid seeds की दूसरी variety जो आती है वाती है super goldy ये भी आपको market में आराम से मिल जाएगी इसका जो समय है पकने का 110 से 120 दिन में ये पक के तयार हो जाती है पोदे की उचाई आपकी 145 से 155 cm रहती है बुआई का समय जो है सितंबर महा में आप इसकी बुआई कर सकते हैं पानी जो लगता है इसमें तीन पानी आप इसको लगा सकते हैं इसमें अधिक साखाई बनती है ये अगएती बुआई में आपकी साखाई जधा बनती है रोग परतियो तक छमतक की बात करें तो माहवा रोग आपका इसमें बहुत कमी लगता है उत्पाधन जो है इसका आपका 9-10 कुंटल पर एकड़ के साबसे आप इसका उत्बदन कर सकते हैं तेल परसेंटेज की बात कर लें तो 40-40% इसमें तेल निकलता है इसके बीज से और बीजदर की बात करें तो 3 kg पर एकड़ के साफ से छिड़काओ के रूप में आपका बीज़ लगने वाला है और 2.6 kg के साफ से पर एकड़ के साफ से अगर आप पंगतियों में बुआई करेंगे तो आपका बीज़दर रिक्वायर होगा तीसरी वेराइटी जो आती है हमारी वो आती है तिरुकुटा की गोल्डन 99 यह भी एक हाइब्रिड सीड्स है और न्यू वेराइटी है यह इसका जो समय लगता है पकने में 100-110 दिन इसको पकने में लगता है बुआई का समय आप इसको अगेती और पचेती दोनों तरह से बुआई कर सकते हैं यानि सितंबर से लेकि दिसंबर तक आप इसकी बुआई कर सकते हैं जो पानी लगने वाला है इसमें चार पानी लगता है इसकी बुआई में उत्पादन जो होता है इसका 7 से 8 कुंटल पर एकड़ के साब से इसका उत्पादन होता है तेल परसेंटेज जो होती है इसके अंदर 42 से 43 परसेंट इसके अंदर तेल निकलता है बीजदर जो है आपक इसका दाना होता है मोटा पीला और जंदार होता है प्राइज जो आता है आपको मार्किट में इसका 300 रुपे पर गेजी के साब से आपको ये सीड्स असानी से मिल जाएगा तो ये ते कुछ हाइब्रीड सीड्स आप बास कर लेते हैं देसी वराइटी है नहीं जो आपकी पुरानी वराइटी है उनके बारे में बात कर लेते हैं तो इसके अंदर सबसे पहली वराइटी आती है के एटी एट ये एक देसी वराइटी है और ये 1978 से अब तक बोई जा रही है इसका जो समय लगता है पकने में 125 से 130 दिन में ये पक्के तयार हो जाती है उत्पादन जो इसका होता है 16 से 18 कुंटल पर एक्टर के हिसाब से इसका उत्पादन होता है और जो तेल परसेंटेज की बात कर लें इसके अंदर 44 से 45 परसेंट तेल होता है इसी वज़े से किसान इसको अब तक बहुते आ रहे है कि इसमें पकेल की मातर सबसे जादा होती है पानी जो जरूत होती है इसकी 4 पानी में ये पक्के तयार हो जाती है बुआई के जो समय है इसका आप सितंबर महीने में इसकी बुआई कर सकते है आप इसकी पोधे की जो उचाई हो जाती है 3-4 फिट तक इसकी पोधे की उचाई हो जाती है कुछ-कुछ पोधे 5 फिट तक भी चले जाते हैं तो ये देशी वराइटी काफी अच्छी वराइटी है यूगि इसमें तेल की मातर सबसे ज़्यादा होती है इसके बाद जो आती है आपके तेप पितांबरी ये भी एक देसी वराइटी है 2009 से ये अब तक बहुती आ रही है यानि खिसान इसको अब तक इसकी बुआई कर रहे हैं इसका जो समय लगता है पकने में 110 से 115 दिन में ये पक के तयार जाती है उत्पादन जो हमें देती है ये तरीके से आप इसकी बुआई कर सकते हैं देसी वराइटी के अंदर तीसरी जो वराइटी आती है वो आती है नरेंदर टू ये 1996 से अब तक किसान इसको बहुते आ रहे हैं इसका जो समय लगता है पकने में 125 से 130 दिन लगता है तो इसकी आप अगेती बुआई ही कर सकते हैं उत्पादन आपका 7-8 कुंटल पर एकड के साब से या फिर 16-20 कुंटल पर हेक्टर के साब से आप उत्बदन ले सकते हैं इसके तो दाना होता है मोटा होता है और जनदार होता है तेल परसंटेज की बात कर लें तो इसके अंदर 43-44% तेल की मातरा होती है पानी तीन पानी इसकी जरूत होती है तीन पानी की बुआई कर समय जो है आप अगेती बुआई कर सकते हैं तो ये थी कुछ hybrid seeds और देशी variety कुछ new variety हैं और कुछ हमारी पुरानी variety हैं किसान भाई अभी भी हमारी पुरानी variety को बोते हुए आ रहे हैं क्योंकि उसमें तील की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है तो मैंने आपको पीली सरसो की डेशी और hybrid दोनों variety बताई हैं तो आप कोई सी भी variety का chain कर सकते हैं जो आपको अच्छी लगे और अपने खेत में इसकी बुआई कर सकते हैं अभी सितंबर का महीनत चल रहा है तो आप इसकी बुआई कर दीजिए और इसका उत्पादन आपको काफी अच्छा मिलेगा तो किसान भाईयो अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा और वीडियो को सेर करना ना भूलिए थैंक्यू